हाय गाइस, मेरा नाम तौहीदुर रहमान है, मैं हूँ टीम uppskill से और आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि गूगल ऐड जो है बहुत जल्द जो आपका ad targeting होता है under the age of eighteen years के जो बच्चे हैं उनके लिए यहाँ पे बहुत जल्दी ब्लॉक कर देगा। मैं आपको बता दूं कि ऐसा ही कुछ डिसीजन जो है हफ्ते दो हफ्ते पहले इंस्टाग्राम ने भी यहाँ पे उठाया है और ये जो है बच्चों की सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो एक अच्छा डिसीजन। गूगल का यहाँ पे ये कहना है कि जब से इस पैंडेमिक की शुरुआत हुई है तब से जो लर्निंग वगैरह है वो आपकी ऑनलाइन हो चुकी है। virtual school यहाँ पे चल रहे हैं, मतलब स्कूल के क्लासेस जो हैं वो आपका ऑनलाइन हो रहा है और इसके चलते पहले के मुकाबले ज़्यादा नंबर ऑफ जो बच्चे हैं वो इस वक्त पे ऑनलाइन मौजूद हैं। और ये जो एक sudden influx हुआ है ऑनलाइन क्लासेस के वजह से, meetups के वजह से, इससे बोला गया है कि जो चिल्ड्रंस का डेटा है पहले के मुकाबले अब यहाँ पे ज़्यादा रिस्क है उनको। जो सबसे पहला अपडेट वो ये है कि अठारह साल या उससे कम की एज के जो बच्चे हैं वो अब सर्च में जो इमेजेस है उसको रिमूव करने का जो रिक्वेस्ट है वो गूगल को कर सकते हैं। गूगल का ये कहना है कि चिल्ड्रन जो है वो यहाँ पे ज़्यादा रिस्क में है अगर बात करें इंटरनेट में इमेजरी को कंट्रोल करने को लेकर। उनका ये कहना है कि आने वाले वीक्स में वो लोग ऐसे नए पॉलिसी को इंट्रोड्यूस करेंगे जो कि अठारह साल या उससे कम के जो बच्चे हैं या फिर उनके पेरेंट हो गए, गार्जियन हो गए, वो यहाँ पे जो इमेजेस है वो गूगल इमेज रिजल्ट से रिमूव करने के लिए रिक्वेस्ट डाल सकते हैं और उसके बाद जो है गूगल उन बच्चों की जो इमेजेस है उसको रिमूव कर देगा। हालांकि इसका मतलब ये नहीं है कि वो जो इमेज है वो पूरी तरीके से इंटरनेट से कम्प्लीटली रिमूव हो जाएगा, लेकिन वो जो इमेज है, जो आपका इमेज सर्च रिजल्ट है उसमें शो नहीं करेगा। जो दूसरी पॉलिसी अपडेट आपको देखने को मिल सकती है वो है आपकी adjusting product experiences for youths. मतलब कि यूट्यूब जो है, जो आपका डिफ़ॉल्ट अपलोड मोड होता है उसको तेरह से सत्रह साल के बच्चों के लिए बाय डिफ़ॉल्ट प्राइवेट कर देगा। इसके साथ ही जो सेफ सर्च है उसको भी ऑटोमेटिकली टर्न ऑन कर दिया जाएगा उन बच्चों के लिए जिनकी एज अठारह साल से कम है गूगल सर्च में। वहीं पे जो अठारह साल या उससे कम के बच्चे हैं उनके लिए जो लोकेशन हिस्ट्री है वो भी यहाँ पे खुद ब खुद टर्न ऑन नहीं कर पाएंगे। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं एडवर्टाइजिंग चेंजेस की। तो कमिंग मंथ्स में गूगल ऐड जो है वो अपने सेफ गार्ड्स को एक्सपेंड करने वाला है ताकि एज सेंसिटिव एड कैटेगरीज को यहाँ पे प्रिवेंट किया जा सके, ताकि जो एड्स है वो जो टीन्स है उनको शो हो सके। और ये जो है उनका ये कहना है कि गूगल यहाँ पे जितने भी टारगेटिंग बेस्ड ऐड है उनको ब्लॉक कर देगा, चाहे बात हो एज की, जेंडर की या इंटरेस्ट की, उन लोगों के लिए, उन बच्चों के लिए जो कि अठारह साल से कम के नीचे होंगे। वहीं पे गूगल का एडवर्टाइजर्स को ये कहना है कि आपको जो है यहाँ पे चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, ड्रास्टिकली ये आपको अफेक्ट तो नहीं करेगा, लेकिन आपके जो एड मैट्रिक्स हैं उसमें कुछ आपको चेंजेस देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि जो आपका targeting है पोटेंशियली जो अठारह से नीचे है उसको छीन ली जाएगी। तो शायद आपको एड मैट्रिक्स में यहाँ पे कुछ चीज़ें या कुछ चेंजेस देखने को मिले, लेकिन आप घबराइएगा नहीं। बाकी दोस्तों I hope ये जो वीडियो है आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, चीज़ें पसंद आई होंगी, तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा और ऐसे ही वीडियोस फ्यूचर में देखते रहने के लिए चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबा देना। मैं आपको मिलूंगा अगले वीडियो में, तब तक आप देखते रहो uppskill को। Thanks for watching.